हे गाईज, वल्कम टु देव भूमी कर्यर पॉंटों जहांकि पूर्व वीडियो में आपको ये भी बता था कि कमिस्नरी का मतलब होता है मंडल जैसे कि आज भी वर्तमान समयकी में मैं बात करूं उत्राखण में दो कमिस्नरी आज भी हैं गडवाल कमिस्नरी और कुमाओ मंडल और गडवाल मंडल ठीक है तो भाग एक में हमने डि बिटिस कमाओ गडवाल का जिसमें अन्य महतोपॉंट जो पॉइंट उन पर चर्चा करेंगे और साथी देखिए एक दो पॉइंट रह गए थे भाग एक में उनको यहां पर मैं डिस्कस करूंगा जैसे कि पहला पॉइंट रह गया था देखिए ट्रेल के टाइम पर कुमा में ट्रेल रिटायर हो गए और दिसंबर 1835 से लेकर 6 अपरेल 1836 तक कार्यवाहक कमिशनर के रूप में मौसले इसमित ने कार्य किया यहां पर ठीक है मतलब जो मौसले इसमित आया वो केवल कार्यवाहक कमिशनर के रूप में यहां पर आया था और इसके बाद कुमाओं में तीसरे यहां पर कमिशनर बनकर आते हैं, जोर्ज गोबन, बहुत जगपर गोयन भी दिया है, तो गोबन या गोयन एक ही हैं, तो तीसरे कमिशनर थे जोर्ज गोबन जिनका कारेकाल रहा 836 से लेकर 839 तक, ठीक है, लेकिन दोई साल इन्हों ने यहां पर काम किया क्योंकि जो इनका प्रसासनी कारे रहा दोस्तों इतना अच्छा नहीं था, जिस कारण ऊपर जो प्रिटी से हुकूमत बैटी हुई थी, वहां पे काफी सिकायत है गई थी जनता की, जिस कारण क्या हुआ कि इनको इनके पत से हटा दिया गया इस्तांतरित कर दिया गया था, लेकिन गो अच्छा सासन में आपको पड़ा रहा था दोस्तों कि हरिद्वार उसमें क्या था, दास मंडी था, वहां पे दास विकरी के लिए फेमस था हरिद्वार, मनुस्यों को वहां पे बेचा जाता था, पॉस्वों सो भी कम कीमत पे, जो उसमें गाय, भेंस, गोरे, गदे थे, उनकी कीमत मनुस्यों से भी जादा थी, थीक है, तो इस प्रथा को समाप्त किया था, कुमाव छेतर में, जोर्ज गोबन ने, महतोपन पॉइंट है, अब बहुत जे लोगों के मन में ये डाउट हो जाएगा कि, देखे, भारत में तो दास प्रथा का अंत 843 में हुआ, 843 में हुआ था, भारत में लोड एलन बरो ने करवाय था, इसको समाप्त, लेकिन दोस्तों देखे, सबसे पहले अनुसंसा आई थी, 833 का जो चार्टर अक्ट आये था, इस एक्ट में ये बोला गया था, कि भारत में जो उसमें ये दास प्रथा वगेरा है, इनको बंद कि किया जाए, ठीक है, और इसके बाद देखे, गोबन ने एक महत्वपुन कारिया, और किया उसमें देखे, जो काम होते थे, राजसों अगेरा के, वो करते थे, पटवारी और कानुन गो, ठीक है, तो इनोंने क्या क्या गोबन ने, एक नया पद स्रजीत किया था, सदर अमी जो मामले होते थे, सदर अमीन उनको हैंडल करता था, दिवानी मामले, ठीक है, और सौर्वे से उपर के जो भी दिवानी मामले होते थे, उनको कमिस्नर देखता था उसमें, ठीक है, और इसी के टाइम पे 837 में देखे, अलमोगा में थाने की स्तापना होई, ये कोश्चन जेल की स्तापना ऐसा अलगी दिखा रहा है, लेकिन आपको बता दू दोस्तों, ये प्रसन भी हाई कोट कलर्क में पूछा गया था भी हाल में, अलमोगा जेल की स्तापना आयोग ने भी 816 माना हैं, जो मैंने आपको बताया है, और पौगरी में जेल 821, ठीक है, ये दोनो 837 में क्या हुआ सदर अमीन का पद भी हो गया, और थाना भी अलमोगा में स्तापित हो गया, लेकिन 837 में देखे क्या हुआ यहां की जो जनता थी, जनता ने सिकायत भरे पत्र बेजे थे उपर बिल्टीस हुकुमत को, ठीक है, तो इसको देखते हुए 837 में क्या हुआ, म 7new का कलेक्शन कैसा है, ठीक है, और अन्या जो लोगों को यहां पर फैसिलिटीज है, या लोगों के जो विकास कार है, वो हो रहे है या नहीं हो रहे है, ऐसा देखने के लिए को ना आए, मिस्टर बर्ड आए, लेकिन इन्होंने क्या पाय कि ट्रेल और सांती जो ट्रेल से ट्रेल के बाद जो गोवन है, इन सभी का जो कार है था, वो उतना उतक्रिष्ट नहीं था, ठीक है, ट्रेल के टाइम पे पर ऐसा कोई अच्छा काम नहीं हुआ, जनता की सिकायत है मिली, और जो यहां पर जो जो जादा ही सिकायत जनता के द्वारा मिली थी, बर्ड को, ठी तो यहां पर फिर 1839 के समय पर क्या होता है दोस्तों, एक नया कुमाओ का कमिशनर आता है, तो नया कुमाओ जनपत का नया कमिशनर आता है कौन, जोर्ज टॉमस लूसिंग गटन, 30 नवंबर 1839 को किसकी निकती होती है, जोर्ज टॉमस लूसिंग गटन की, ठीक है, अब जोर्ज लूसिंग गटन के साथ महत्व पर फैक्ट जुगा है दोस्तों, 1839 में कमिशनर बनाए और 1841 में नयानिताल की खोच की, किसने, पी बैरन ने, पीटर बैरन ने, ठीक है, वैसे तो खोच क्या की थी, बहुत से लोग बताते हैं कि जो नयानिताल छेत्र था, उसका प्रेल को पता था, और E. गार्डनर को भी पता था, कि नयानिताल नामे के एक छेत्र है, लेकिन लोगों की आस्था को देखते हुए, दैविक महत्तो को देखते हुए, उन लोगों ने इस जगह को जनता के सामने उजागर नहीं किया था, छुपा के रखा था नयानिताल क इसे बोला जाता है कि वो जील में बैठा कर ले गया उसको अपने साथ नाओ में, और जील के बीज में उसने नर्सियां के कनपटी बे तमंचा रखा था, और बोला था कि साइन कर दे, जो नयानिताल का पूरा जो छेत्र है, वो मेरे नाम कर दे या कमपनी के नाम जो भी व जो जाती है नैनिताल की, तो अब पता चल गया पुर दुनिया के सामने आ गया, क्योंकि पी बैरन ने भी अपनी पुस्तक में चेत्र का वायन कर दिया था, तो बिल्टिस जो उपनी वेज थे, उसमें या बिल्टिस जो लोग थे, उनके लिए तो बहुत ही रोमांज का व तो बहुत महतोपुण पॉइंट है दोस्तो, कोशन बन सकता है आगया में परिक्षा में, किस कमिशनर के टाइम पे नैनिताल का नगरी करण हुआ था, या किस कमिशनर के टाइम पे नैनिताल में पालिका गठन प्रारंबू हुआ था, नैनिताल नगर पालिका उसके लिए थाना इस्ताबी दुआ अठार सो तैयतालिस में कब हुआ 1843 में ठीक है उसके सांसा देखें लूशिंग गटन ने 1845 में क्या किया खेरना और नैनिताल जो मार्ग है यहाँ पर कार यह प्रारंब करवाया ठीक है खेरना और नैनिताल को जोगने के लिए मार्ग प्रारंब इसके बाद दिखें इसने कुछ सोशल वर्क भी किये यहाँ पर जो पब्लिक वैलफियर बोल सकते हैं मार्च 1848 में लूशिंग गटन ने अलमोगा में डिस्पैंसरी कमेटी गठित किये और इसके अंतरकत अलमोगा में एक उसदालाई इस्तापित किया यानकि उसदालाई किया गया लूशिंग गटन के द्वारा ठीक है देखें यूगे ट्रिपल में ऐसे पॉइंट आपको क्यों देता हूं कही बार आप सोचते होंगे कि फैक्ट जादा देते हैं आप अपनी वीडियो में और कॉंसेप्ट कम समझाते हैं देखें यूगे ट्रिपल सी का आप दे रहें तो आपको फैक्ट याद करने होंगे क्योंकि यूगे ट्रिपल सी का आप कोई भी पेपर उठा के देख लेजिए वहां पर फैक्ट ज्यादा पूछे जाते हैं ठीक है कंपैरिजन टू कॉंसेप्स तो यहां पर सिंप्ली आजाए का कि लूसिंग गटन ने गोम कुमाओ गड़वाल का वहां पर मैंने आपको बदाय था 1815 में कुमाओ जनपत की स्थापना हुई थी लेकिन उस समय कुमाओ कमिशनरी स्वतंतरी रगाई नहीं थी कुमाओ जनपत को रखा गया था किसके अंतरगत कमिशनरी ओफ फरुखाबाद के अंतरगत ठीक है तो 1815 कंद्र से लेकर 1849 तक ये क्रम चलता रहा ठीक है लेकिन फाइनली क्या हुआ कि 1849 में जब यहां पर कौन था कमिशनर लूसिंग गठन उसके टाइम पर क्या हुआ स्वतंतर कुमाओ कमिशनरी का गठन हुआ ठीक है अगर कोश्चन आगामी परिक्षाव में बनेगा आपका क्या हुआ दोस्तों कुमाओ कमिशनरी का गठन हुआ और इसके साथ ही कुमाओ और गरवाल दो जनपत इसके अंतरकत बनाए गए गए कुमाओ तो पहले से था कुमाओ जिला यानकि अल्मोरा नैनिताल सब मिक्स जो था और गरवाल तैसिल थी लेकिन आप जो गरवाल थी पौगल खरवाल का मतलब यहां पे है अँआ पौगल गरवाल से ठीक है तो गरवाल और कुमाओ दो जनपत बन गए अब अथारसो उनतालिस में ठीक है इसके बाद देखेंके कुमाओ कमिशनरी अब स्वतंत्रे हो गई यहां, क्योशन यह भी बन सकता है, कि किस समय कुमाओ कमिशनरी को क्यों अधिकार दिये गए थैं, किस कमिशनर के टाइम पर, प्रसासन से सम्बदी, तो आपको याद रखना होगा, इससमये कमिशनर कौन है, लुसिंग गठन, ठीक कुमाओ कमिशनरी के अंतर्कत कितने जन्पद हो गए तीन जन्पद हो गए एक अलमुगा जन्पद या कुमाओ जन्पद दूजरा गरवाल जन्पद और तीसरा यहां पर तरहाई जन्पद ठीक है लेकिन 1848 में तरहाई जन्पद को कुमाओ कमिशनरी से हटा दिया गया ठीक कि गड़वाल जन्पद में उसमें कमीशनर नहीं बैढ़ता था, कुमाउजन पत व गजन्पद इन दोनों के लीए केवल एक कमीशनर था, हालां की गड़वाल जन्पत में एक डिप्टी कमीसनर होता था, टीक है, लेकिन जो राइड्स थे वो तो सभी मेन जो कमिशनर था उसके पास थे न तो एक कलूसिंग गटन ने सिकायत की थी उपर हाई कमान में कि देखे वैसे ही दो जनपदों कार या भार बहुत जादा हो रहा है और उपर से आपने तराइगो भी सामिल करकर कुमाओ कमिशनरी में डाल दिया है जिससे वर्कलोड बहुत जादा बढ़ गया है एक कमिशनर इसको हैंडल नहीं कर सकता या तो भाया आप कुछ नया यहां पर प्रसासनिक सुधार कीजिए या मैं रिजाइन करता हूँ ऐसे शिकायत गई तो इसको देखते हो बिर्टिसस ने किया कि अठार इसको नहीं कित्यास को यहां पर ब्रिटिस काल देख रहे हैं ब्रिटिस प्रसासनिक ब्यवस्ता या ब्रिटिस कुमाओंकरवाल देख रहे हैं उसी के हिजाब से पॉइंट मैं डिस्कस कर रहा हूँ तो यह हो गया है चार्यक्ट पर लुसिंग गटन जो आमारा कमिशनर ह तो बहुत मजा आएगा आप जो नेक्स पार्ट पढ़ेंगे उसमें हम कुमाओं का स्वॉणिंकाल देखेंगे हम तो अगले टॉपिक में हम पढ़ेंगे बेटन के बारे में यानिक ए 888 से लेकर 845 तक फिर 56 में आएगा कुमाओं का बेताजबात सा हैंडी रेम्जे मैंने गुमाणी ने कमिशनर लूसिंगटन की भूरी भूरी प्रसंसा किया है बोला जाते है कि कमिशनर लूसिंगटन के जो प्रसासनी कार्य थे जन्ता में अच्छा गशा लोकपिर दाऊ और एक समय दर्बार लगावा था और वहीं पर दर्बार में चंद के माध्यम से जो कुमाओ के प्राचीन कवी है गुमानी पंत इन्होंने तारिप की थी लुसिंगटन की ठीक है उतना महतोपुण ने एक्जाम पॉइंट अफ व्यू से कि लेकिन UK SSSC का कोई भरोसनी UKPSC में तो ऐसे कुश्चन ने आएंगे UKPSC में थोड़ा लॉजिकल कुश्चन आते हैं लेकिन UK SSSC की गारंटी में नहीं दे सकता है वहाँ पर ऐसा भी कुश्चन बन सकता है कि कि किस कवी ने प्रसंसा की है किस कुमाओनी कवी ने तो आपको पता हुना अच्छे गुमानी पंत न भागदों में जितने भी की पॉइंट है जो एक्जाम पॉइंट ऑफ यू से बहुत महत तो पूरे UK SSSC के एक्जाम के लिए इस पेसली उनको डिसकस करेंगे ठीक है सबसे पहले जो कल का डाउट था आपका पिसली वीडियो का कि अलमोगा जील की स्तापना पौगली जील क तो यही है इसके बाद आप यहां के की पॉइंट देखते है अलमोगा में आपकारी वीभाग की स्तापना कवी जैसा कि मैं बदा चुका हूँ अठासो बाइस में हुई इस समय कुमाओ का कमिशनर कौन था कुमाओ जनपत का वह था ट्रेल कौन था ट्रेल ठीक है इसके बा गोबन थे गोबन के टाइम पर ही दिभ्यप्रथा की समापती हुई दिभ्यप्रथा आपको पता ना गोर्खा सासकों ने जब यहां पर राज किया था कुमाओ गरवाल छेत्र में तो उनके नयाएक ब्यवस्ता के अंदर के यह दिभ्यप्रथा थी जिसमें बहुत सी दिभ्यप्रथा उसके समापती कुमाओं में कब हुई थी तो 836 में हुई थी ठीक है बाकी जितनी महतोप्रथा क्या थी डिटेल में अगर आपको जानना है तो अनकेडमी पर जाईए और वहां पर एक कोर्स है गोर्खा सासन उसको देखिए आप इसके बात देखिए यहा धुक्त को अलग-अलग उपादिया दिए है इस पूस्तक में डीडि टीवारी बोलते हैं ट्रेल को जालीम सासक, कमिष्णर गोबन को बोलते हैं निर्बुद्धी सासक, बैटन और विकेट को बोलते हैं वो स्वार्थ परणा शासक और हेंडरी रेम्जय को उणने बोला ह एकाधिपती सासक ठीक है तो ऐसे कोश्यन बनने की संभावना रहते है दोस्तों देखे कोश्यन बन सकता है कि पॉलिटिकल नोर्स और कुमाओ पूस्तक में डीडी तीवारी ने किस कमिस्नर को निर्बुद्धी कहा है तो यह कमिस्नर गोबन है ऐसे जालिम पूस्त सकता है त पृथक तराई जिला बना था 842 में बना था उससे पहले तराई का छेतर था उसको 866 में रुहéstचंड में सामिल किया गया जबकि कासिपुर के कुछ परकनों को मुरादाबाद में सामिल किया था ठीक है लेके लेका यहां के कमिशनरों की सिकायत के बात क्या हुआ फिर से तराइस जीले को प्रथक कर दिया गया कुमाओ कमिशनरी से 849 में ठीक है यह बहुत महत्तों पूंड़ कि स्वतंत्र कुमाओ कमिशनरी की स्थाफना कब हुई थी तो स्वतंत्र कुमाओ कमिशनरी की स्थाफना यह 849 मे कुमाओ जन्पत जब इस्ताफित वह 815 में उस समय वो किसके अधिन था कमिशनरी ओफ फरुखावाद वर्तमान यूपी में है ठीक है तरहाई जीले का गठन कब वह था 842 में तरहाई जीले को यहां से प्रथक कप किया गया 842 में फिर और वापस आजाएगा तरहाई जीले आभी जैसे हम आगे बढ़ेंगे ठीक है तो वेट कीजिएगा नेक्स पार्ट का लास्ट पॉइंट की पॉइंट कमिशनर लुसिंग अब आप सोचेंगे कि मैंने ऐसा की पॉइंट यहां पर क्यों दिया है कि कमिशनर लुसिंग गटन का निधन यह धोड़ी पूछे का आयों ठीक है लेकिन ऐसे मैंने दिया है क्यों कि कारेकाल के दौरान इसकी मिर्थी होई थी दोस्तों ठीक है माला ओन दर ड्यूटी कि कुमाओं का स्वांगिम काल जो है उसका टाइम पिरेट का था बैटन का तो अठार सौ अगरतारिस में आपको याद आ जाएगा कि लुसिंग गटन की मिलती हुई थी इस हिसाब से बैटन अठार सौ अगरतारिस में आकर उसने वहां पर पद ग्रहंग किया होगा ठीक है अलग अलग पुस्तकों में लेकिन आयोग भी तो यह की पुस्तक फॉलो करता होगा ना दोस्तों क्योंकि कुमाओं के इतिहास में अगर मैं देखू बद्री रत्पांडे जी की जो भूग है उसमें कुछ पॉइंट अलग है लेकिन जो अजैसिया रावद जी वाली पुस किसी और तीसरी पुस्तक से वह पॉइंट क्लेक्ट करने की कोशिज करूँगा तो आप निश्चिन्त रहें और सांती जादी जादा सेयर करें इस टॉपिक को काफी महत्तोप होग है और जितने भी अन्य टॉपिक चलने है चैनल पर जल्दी आपको मिलते रहेंगे और सां आते आयों कि नेक्स्ट जो एक्जाम केलेंडर है वो पबलीज हो जाता है तो उसके बाद आपको बहुत जल्दी मटीरियल एवलेवल हो जाएगे यहां पर ठीक है बागि अगर कोई पी डाउट कोई लोगी तो फेस्बूक पेज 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 सकते हैं फेस्बूक पेज आ झाल